शुक्राना गुरुजी का लख लख शुक्राना ऐसी प्यारे प्यारे भाव देते हैं बोली भाली संगत को गुरुजी माहराज और आज यहाँ पर आने के लिए यह धीरा अंटी अंकल किया जो भी जहाँ बुलाया गुरुजी ने पर बहुत बार गुरुजी ने नहीं आने वो किया था और शेदाट का किया था पांच का किया था तो उस दिन कोई वरत था वो महालक्षमी का तो मेरे साथ जिन सेवादारों ने आना था तो उन्होंने बोला कि हम नहीं आ सकेंगे आज तो मेरे को भी ध्यान नहीं रहा तो मैंने बिटिया को बोला कि इन्होंने संगत क को नहीं बुला यह अपना भाव होता है इन्होंने का हमने सिरफ घर घर के बैठ के सत्संग करना है तो आंटी बस समचाते हैं आप आजओ हमारा बड़ा मन है और आप जिसको भी दो तिन सेवादार को लाओगे तो मैंने बोला गुरुजी ना मन परिक्षा लेते हैं हमारी भ जाते हो या तुम थोड़ी संगत में भी जाते हो तो मैंने बच्चे को ऐसी पूछ लिया मैंने का भी आज थोड़ा व्रत का है अगर तू एक दो दिन आगे पिछे कर सकती तो हम कर लेते हैं नहीं तो फिर मैं किसी को यहीं से भेज़ देती हूं लोग जानते हैं संगत जोच के बताती हूं तो इन्होंने फिर बोला कि नहीं नहीं मंमी से बात हुई है आप ही आजाना चलो आप पर देदो पर गुरुजी ने जिसकी सेवा लेनी होते हो तो इससे लेहीं लेते हैं और तो बरियाच कैंसिल होई फिर उसके बाद मैंने जो सेवादार थे मैंने उनको माया पूरी चौक पे बुलाया जबकि हमें जाना बाइपास से था मुझे नहीं पता था कैवल ने बोला मैं तो महां से जाओं गई नहीं वो त्यार हुए हुए महां तक पहुंचे हमने बोला क वो वचारों का बड़ा मूड आफ हुआ कि हम त्यार होके खड़ें और हमारे को नहीं बुलाया मालिक की मर्जी होती किसको बुलाना है फिर मैंने रास्ते में ही यहां का इन्विटेशन का ग्रूप बना है मैंने उसमें मैसिज डाला कि कोई दो सेवादार आ सकते हैं तो आजाए यह ऐसा नहीं इतने से संगत में तो इतने परिवार में घर में दस लोग आ जाते हैं तो पर गुरूजी का श्याद होगा तो मेरे से डलवा दिया कि जरूत नहीं थी फिर भी डलवाया कि दो सेवादार आजें पर पूरा टाइम हो गया तीन बज़गे किसी का रि पूप में आगे यह लोग फिर एक आँटी हो रही है मैंने का वा गुरूजी आप यह तो आपकी मर्जी है हम जितना मर्जी हम बोलें कि हम नहीं बुलाना चाहते ऐसा नहीं को बुलाना नहीं चाहता उनका अपना भाव था एक्चली इन्होंने का बच्चे ने कि मुझे अपना थोड़ा अकेले बैठके ना मिनको एक भाव आता है कि मैं विकुल अकेले बैठके सत्संग करूं तो ऐसे हमारी एक आंटी है मैंने इनको बताया दरबार लगाते हुए रीवा आंटी है पंशील में रहती है बहुत बड़ा उनका घर है बड़ी लाविश कोटी है और उनके गर में फाइव सर्वेंट है और वो हमेश्चा जब भी सत्संग करती है दो चार मीने में वो कहती है कि मैं अकेली बस मेरे सर्वेंट पांच और एक मेरा बेटा और एक बुल बुलांटी आप और जो आपके दो तिन सेवादार है हमने किसी को बुलाना नहीं है मै उनको बहुत कहती हूं अब इतना बड़ा घर है इतना लंगर बनाते हो इतने पक्वान बनाते हो संगत को बुला लो कहते नहीं मेरे को गुरुजी के साथ बैठना होता है तो यह सब के अपने भाव होते हैं लेकिन वहां मैंने कभी किसी को नहीं गुरुजी ने कहलवाया नहीं आना होगा आज इनकिया आना होगा आप चार संगत ने तो मैं तो कहती हूँ वड़े भाग्ज़ा लिए हो आप लोग जो यहान तक पहुँचे हो क्योंकि यह हुकम होता और इसमें हम तुम यह कोई कुछ नहीं कर सकता जब गुरू का हुकम होता है वो यहां पहुंच जाता है और उसके नसीर में यह अमरित रूपी परशाद यह लंगर परशाद खाना लिखा है तो उसे कोई रोख ही नहीं सकता पता नहीं कौन सी ब्लेसिंग आज देनी होगी गुरू जी ने कि नहीं नहीं करते भी आप सब को यह तो मालक किवरी लिल लिए की कहों किया चानिय यह जाने कि और मैं तो मैं और वाह ultimate और करते यह ही ना तो फिर हमंकी साथ शुकराने करने का और मन करता है तो मैं अभी एक छोटा सा इससंग सुनाती है, कल की बात है, मैंने अपने कपडे निकाल रखे थे, येलो कलर की मैंने शिर्ट निकाली थी, और एक और निकाला बठा, तो मैंने सोचा कि मैं यही पैन के जाओंगी तो जैसे ही मैं कल नेल आट करा के आई और मैंने यह नेल आट कराई और मैंने यह ऐसे ही करा ली मुझे नहीं बता था कि मैं यह वाला सूट पैनूँ गया और मैंने यह कराई और मैंने सोचा कि चलो यह तो सब अब करा लिए एक महीना चलेगी जैसे ही मैंने अलमीरा खोली और मेरे वह कपड़े तो मुझे दिखे गी जो मैंने निकाल ले थे और यह सूट मुझे आगे-आगे दिखाई देगे तो मैं यहां पर आई जब मैं इनको त्यार कर रही थी मैं मैंने को बड़े मज़े लेते ह के पहले ही मेरी नेल इट इतनी मैचिंक मै ने करा दी है कि में को सूट मैं हम पर ना दी है दूशे मैं-पियार करते हैं तू क्या सोचती है तो यह कपड़े प्याता करते है तो ये कपड़े पहनूगी वो पहनूगी कपड़े भी इनकी मरजी से पहनते हैं हम कहते हैं हम एक सास भी नहीं ले सकते हैं इनकी मरजी के बिना हम एक कदम भी नहीं चल सकते हैं इनकी मरजी के बिना इनका जिस कैबल ने कैब बुक करी वो मेरे घर से सिर्फ 200 मीटर दूर थ मैंने उसको इतना समझाया उसको फोन बंदो गया फिर उसने कैब कैंसिल कर दी फिर दूसरी कैब आने में ग्यारा मिनट लगे और ज्यादा मिनट लगे तो उतनी देर में गुरुजी ने अपनी लीला रचली कि वह आंटियां नहीं पहुंच पाएंगी तो उनका नहीं और